Samsung M thirty one accessibility setting. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है <clears throat> अपने डिवाइस पे Accessibility Setting कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको Accessibility Setting समझ में नहीं आ रहा है या फिर आप Accessibility Setting नहीं कर पा रहा है, ठीक है, तो आप इस वीडियो को अंत तक देखें। मैं आपको Accessibility Setting के बारे में बताने वाला हूँ इस वीडियो के थ्रू। वीडियो के साथ अंत तक बने हैं। साथ ही साथ दोस्तों अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक आपको मिल जाएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपको सबसे पहले सेटिंग पर जाना है, क्लिक करना है एक्सेसिबिलिटी ऑप्शन पे। एक्सेसिबिलिटी पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको सबसे पहला जो ऑप्शन मिलेगा यहाँ पे अपडेट करने का, ठीक है, a new version is available, तो यहाँ पे आप अपडेट भी कर सकते हैं। उसके बाद आपको मिलेगा रिकमेंडेशंस, ठीक है, जैसे कि असिस्टेंट मेन्यू। तो असिस्टेंट मेन्यू अगर आप यूज़ करना चाहते हैं तो यहाँ पे है सेटिंग, वन हैंडेड मोड का सेटिंग मिल जाएगा। उसके नीचे पे आपको मिलेगा टॉक बैक फ्यूचर। उसके बाद दोस्तों आपको मिलेगा विजिबिलिटी इन्हेंसमेंट, जो कि हाई कॉन्ट्रास्ट थीम होगा, हाई कॉन्ट्रास्ट फॉन्ट आप सेट कर सकते हैं, highlights button, colour invention, remove animation, colour corrections और इसी की तरह दोस्तों साइज एंड जूम का ऑप्शन भी आपको मिल जाएगा, जैसे कि magnifier, window magnifications, large mouse, touch pad pointer. उसके बाद आपको मिलेगा font size and style setting और स्क्रीन जूम का ऑप्शन भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। हेयरिंग इन्हेंसमेंट का जो ऑप्शन है यहाँ पे इस तरीके से दिया हुआ है। हेयरिंग ए I D support आपको मिल जाएगा, एम्पलीफाई एम्बियंस साउंड सेटिंग आपको मिल जाएगा, एडाप्ट साउंड का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। ये सेटिंग दोस्तों आपको गाना सुनते वक्त काफ़ी काम आते हैं। मोनो ऑडियो मिल जाएगा, म्यूट ऑल साउंड का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट पे आपको मिलेगा इंटरेक्शन एंड डेक्सटरिटी, तो यहाँ पे है यूनिवर्सल स्विच सेटिंग। उसके बाद मिलेगा असिस्टेंट मेन्यू, जो कि ये वाला ऑप्शन है। एंड then आपको मिलेगा आंसर एंड एंडिंग कॉल, ठीक है, जो कि आप यहाँ पे सेट, अ, सेलेक्ट कर सकते हैं। Answer automatic, uh, automatically setting set कर सकते हैं या फिर, ठीक है, read caller name aloud setting आप सेट कर सकते हैं। <coughs> नेक्स्ट में दोस्तों हमें मिलेगा interaction control setting, touch and hold delay option मिल जाएगा, 0.5 सेटिंग इसका, अ, सेकेंड सेटिंग जो है डिफ़ॉल्ट सेटिंग आप उसको यूज़ कीजिए। एंड यहाँ पे आपको मिलेगा टैप ड्यूरेशन सेटिंग, सारे सार आपको मिल जाएगा auto click after pointer stops setting, switch की ऑप्शन मिल जाएगा, स्लो की ऑप्शन मिल जाएगा और बाउंस की का ऑप्शन भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। नीचे में आ, आ, आपको मिलेगा एडवांस सेटिंग। एडवांस सेटिंग के अंदर पे दोस्तों आपको मिलेगा accessibility buttons, side and volume up keys और volume up and volume down key का ऑप्शन आपको मिल जाएगा।
जो कि आप यहाँ पे सेटिंग वगैरह कर सकते हैं। फ्लैश नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा, कैमरा फ्लैश नोटिफिकेशंस, ठीक है। तो इस तरीके से कुछ यहाँ पे सेटिंग्स है। एंड then यहाँ पे आपको मिलेगा इंस्टॉल्ड सर्विसेज, जो कि ऐप लॉक का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, ठीक है। सारे साथ आपको मिलेगा एक्सेसिबिलिटी यहाँ पे अबाउट ऑप्शन, तो जहाँ पे आप एक्सेसिबिलिटी का अबाउट भी चेक कर सकते हैं। तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पे सेटिंग दिया हुआ है। आप सिंपली दोस्तों इस सेटिंग को फॉलो करके अपना जो Accessibility Setting है वो कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर दोस्तों आपको Accessibility Setting करना है तो इस वीडियो के थ्रू मैंने जो सेटिंग्स बताए, यहाँ पर दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग्स है और कुछ लाइटली सेटिंग्स यहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो जो इंपॉर्टेंट सेटिंग है दोस्तों मैंने आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन करके बता दिया है, आप उसको यूज़ कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.